दोस्तों, ऋषि वशिष्ठ हिंदू धर्म के सप्त ऋषि यानी सात ऋषियों में से एक है और उनके नाम पर एक गांव का नाम भी रखा गया है जो मनाली से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर है। और यह वशिष्ठ गांव दोस्तों शानदार गर्म पानी के झरने और vashisht mandir के नाम से प्रसिद्ध है। इस मंदिर के पास स्थित गर्म पानी के झरनों को बेहद पवित्र माना जाता है और इनमें किसी भी बीमारी को ठीक करने की शक्ति है। जैसा कि इसके नाम से ही जाहिर होता है, vashisht mandir ऋषि वशिष्ठ को समर्पित है, जो भगवान श्री राम के कुलगुरु थे। यह मंदिर मनाली के सबसे प्रसिद्ध स्थानों में से एक माना जाता है। माना जाता है कि vashisht mandir चार हज़ार साल से अधिक पुराना है। इस मंदिर के अंदर धोती पहने ऋषि की एक काले पत्थर की मूर्ति स्थित है। यहाँ पर vashisht mandir के अलावा एक और मंदिर स्थित है जिसको राम मंदिर के रूप में जाना जाता है। इस मंदिर के अंदर राम, सीता और लक्ष्मण की मूर्तियाँ स्थापित हैं। यदि आप भी दोस्तों vashisht mandir Manali में घूमने जाने का प्लान कर रहे हैं या फिर इस प्रसिद्ध मंदिर के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करके अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं vashisht mandir की कहानी से। एक पौराणिक कथा के अनुसार ऋषि वशिष्ठ इस बात से दुखी थे कि उनके बच्चों को विश्वामित्र ने मार दिया था। ऋषि वशिष्ठ ने एक नदी में कूदकर आत्महत्या करने की कोशिश की, लेकिन नदी ने उन्हें मारने से ही मना कर दिया। इसके बाद ऋषि ने यहाँ पर गांव में एक नया जीवन शुरू किया। जिस नदी में ऋषि आत्महत्या करने गए थे उसका नाम विपाशा था और अब उसी नदी को लोग व्यास नदी के नाम से जानते हैं। इस मंदिर के मुख्य आकर्षण का केंद्र है दोस्तों वशिष्ठ हॉट वाटर स्प्रिंग। इस हॉट वाटर स्प्रिंग का अपना औषधीय महत्व है। माना जाता है कि यह स्प्रिंग हॉट वाटर त्वचा रोगों का इलाज करने में सक्षम है। बहुत से लोग अपनी त्वचा संक्रमण और बीमारी से छुटकारा पाने के लिए इस वशिष्ठ झरने में स्नान करने के लिए आते हैं। vashisht mandir के खुलने का समय दोस्तों सुबह सात बजे से रात नौ बजे तक है। वहीं मंदिर में स्नान का समय है दोस्तों सुबह सात बजे से लेकर एक बजे तक और फिर दोपहर दो बजे से लेकर नौ बजे तक। इसके अलावा दोस्तों इस vashisht mandir के आसपास काफ़ी सारी घूमने की जगह हैं, जैसे ओल्ड मनाली, नगर कैसल और हिडिंबा देवी मंदिर। अगर आप भी दोस्तों कभी मनाली घूमने जाएँ तो इस मंदिर में विजिट ज़रूर करें। इसके साथ ही दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको आने वाली ऐसी धार्मिक वीडियो आगे भी मिलती रहे।